मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को। और किस जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए देखते हैं कैसा रहेगा पूरे देश के मौसम का हाल। यूपी उत्तराखंड में होगी भारी बारिश, तेईस राज्यों में येलो अलर्ट, जाने आज के मौसम का हाल। 9 अक्टूबर 2022 देश के कई राज्यों में आज भी भारी बारिश के आसार हैं। आपको बता दें, भारी बारिश को देखते हुए उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में रविवार को ऑरेंज अलर्ट जारी है। जाने किन किन राज्यों में होगी भारी बारिश। मानसून की विदाई के बाद भी अक्टूबर में कई राज्यों में बारिश का दौर जारी है। मौसम विभाग के मुताबिक आज यानी 9 अक्टूबर 2022 को यूपी, उत्तराखंड, पूर्वी राजस्थान, पूर्वी गुजरात, पश्चिमी मध्य प्रदेश सहित कई राज्यों में भारी बारिश से अति भारी बारिश हो सकती है। IMD ने रविवार को यूपी, उत्तराखंड और तमिलनाडु में भारी बारिश को देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ सहित तेईस राज्यों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। आपको बताते चलें, इन राज्यों में आज भारी बारिश का अलर्ट। मौसम विभाग के उत्तर प्रदेश के मौसम की बात करें तो मानसून के जाते जाते कई जिलों में तेज बारिश हो रही है। पिछले कुछ दिनों से जारी बारिश के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। भारी बारिश के कारण कई नदियां उफान पर हैं। इसके कारण कई जिलों में बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। ऐसे में लोगों के मन में सवाल है कि यूपी में बारिश कब होगी, यूपी में कौन-कौन जिले में बारिश हो रही है, क्या आज बारिश होगी उत्तर प्रदेश में, यूपी में कितने दिन तक मौसम खराब रहेगा। इन सब सवालों का जवाब जानने के लिए मौसम विभाग के पूर्वानुमान पर गौर करें तो आज यानी रविवार को उत्तर प्रदेश में भारी बारिश देखते ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने पश्चिमी यूपी के अधिकांश जिलों में रविवार को तेज बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के मुताबिक रविवार को बहराइच, लखीमपुर खीरी, लखनऊ, कानपुर, उन्नाव, प्रतापगढ़, फैजाबाद, गोरखपुर, गोंडा, बस्ती, वहीं पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, मेरठ, सहारनपुर, बरेली, मुरादाबाद व रामपुर सहित कई जिलों में भारी बारिश होगी। राजस्थान के 25 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। मौसम विभाग ने रविवार को राजस्थान के 25 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। पिछले 24 घंटे में बांसवाड़ा, झालावाड़, बारां और उदयपुर जिले में जोरदार बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिनों तक कई जिलों में भारी बारिश के आसार हैं। तेज बारिश के चलते चंबल और सहायक नदियां उफान पर हैं। चंबल के सभी बांधों का जलस्तर बढ़ गया है और बांधों से पानी छोड़ा जा रहा है, जिसके कारण कई जिलों में बाढ़ के हालात बन सकते हैं। उत्तराखंड में भारी बारिश की चेतावनी। मौसम विभाग की ओर उत्तराखंड में रविवार को भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। कुमाऊं और गढ़वाल के कई जिलों में आज भारी से बहुत भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। कुमाऊं मंडल के जिलों में कहीं-कहीं भारी से बहुत भारी बारिश की चेतावनी, जबकि 10 अक्टूबर सोमवार को पिथौरागढ़, बागेश्वर, नैनीताल और चंपावत में कहीं-कहीं भारी से बहुत भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। वहीं पहाड़ी राज्यों में सीजन की पहली बर्फबारी भी शुरू हो चुकी है।
कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी के बाद तापमान में गिरावट आने के साथ ही ठंड का एहसास होने लगा है। अक्टूबर में क्यों हो रही बारिश? अक्टूबर में बरसते बादलों के पीछे दो बड़े कारण बताए जा रहे हैं। एक तो बंगाल की खाड़ी में कम दबाव पैदा हो गया है, दूसरे मानसून की वापसी में देर हुई है। मुंबई में तेरह अक्टूबर के बाद मानसून के विदा होने की उम्मीद है। तब तक मुंबई में बारिश की मुसीबत का खतरा बना हुआ है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।